सो हेलो साथियों, यदि आप भी दसवीं कक्षा के स्टूडेंट हैं और आप भी 17 फरवरी 2024 को संस्कृत का एग्ज़ाम पेपर देने जा रहे हैं तो आज का ये वीडियो आप सभी को देखना बेहद ज़रूरी है। इस वीडियो में हम आप सभी को बताने जा रहे हैं दसवीं कक्षा के संस्कृत का 100 ऐसा इंपॉर्टेंट VVI objective question जो कि आपके 17 फरवरी 2024 को होने वाले संस्कृत के एग्ज़ाम पेपर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए पहला क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहला सवाल क्वेश्चन नंबर एक में दिया गया है कि उपनिषद के रचनाकार कौन है। तो याद रखिएगा, उपनिषद के जो रचनाकार है वो महर्षि वेद व्यास जी हैं। उसके बाद में अगला सवाल कहता है कि मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है। तो याद रखिएगा, मंगलम पाठ के रचनाकार महर्षि वेद व्यास जी हैं। मंदाकिनी वर्णम की बात करें तो महर्षि वाल्मीकि है मंदाकिनी वर्णम पाठ के रचनाकार। महात्मा विदुर महर्षि भास जो है ये है आपका नीति श्लोका पाठ के रचनाकार, ये भी याद रखिएगा। अगला सवाल कहता है कि मंगलम पाठ में कितने मंत्र संकलित है। इसी को संस्कृत में पूछा जाता है कि मंगलम पाठे कति मंत्रा संकलितः सन्ति। तो याद रखिएगा, मंगलम पाठे पंच मंत्रा संकलितः सन्ति, अर्थात मंगलम पाठ में मंत्रों की जो संख्या है वो पाँच है, जिसका पहला मंत्र ईशावास्य उपनिषद से लिया गया है। अगला सवाल कहता है कि अणु से छोटा क्या है। तो याद रखिएगा, अरुण अणियान महतो महियान आत्मस्य जंतो निर्हितो गुहायाम, अर्थात अणु से भी छोटा आत्मा होता है, महान से भी महान आत्मा होता है। उसके बाद में कहता है कि किसकी जय होती है। तो आपके पाठ्य पुस्तक के अकॉर्डिंग बताया गया है कि सत्य में जयते, अर्थात सत्य की ही जीत होती है। उसके बाद में कहता है कि बहती नदियाँ कहाँ मिलती है। तो ये समुद्र में मिलकर अपने नाम रूप को त्याग देती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन सी के साथ। उसके बाद में कहता है कि जंतु के हृदय रूपी गुफा में क्या स्थित रहता है। तो वो आत्मा स्थित रहता है। उसके बाद में है कि विद्वान अपना नाम रूप को छोड़कर किसमें मिल जाता है। तो याद रखिएगा, विद्वान लोग अपना नाम रूप को छोड़कर परमपिता परमात्मा में एकाकार हो जाते हैं। अतः क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन सी के साथ। उसके बाद में कहता है कि देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है। तो सत्य से ही देवताओं का भी मार्ग विस्तारित होता है। उसके बाद में कहता है कि सत्यम से क्या प्राप्त होता है। तो देखिए, सत्य से यानी सच्चाई के रास्ते पे चलने पे देवलोक की प्राप्ति होती है, अर्थात अमर लोक की प्राप्ति होती है। उसके बाद में कहता है कि मृत्यु को वश में करके कौन लेते हैं। तो देखिए, मृत्यु को अपने वश में कौन कर लेते हैं। तो आपके पाठ्य पुस्तक में बताया गया है कि विदा हमें तम पुरुषम महानतम विद्युतमेति मृत्युमेति ना अन्य ना अन्य पंथा विद्युतो अनाय, अर्थात विद्वान लोग वेद रूपी ज्ञान को जानकर मृत्यु पर भी विजय प्राप्त कर लेते हैं। अतः क्वेश्चन का राइट ऐसा जाएगा ऑप्शन सी के साथ। उसके बाद में कहता है कि किसकी जय नहीं होती है। तो आपके पाठ्य पुस्तक में बताए गए हैं कि सत्य में जयते ना अनृतम, अर्थात सत्य की जीत होती है, असत्य की नहीं।
उसके बाद में कहता है कि उपनिषद की संख्या कितनी है, तो याद रखिएगा दोस्तों उपनिषद की संख्या 108 होती है। वेद है 4, वेदांग है 6, पुराण है 18 और संस्कार है 16। उपनिषद की बात करें तो 108 हो जाएगा। और महाभारत में वर्णित अधिक विवाहों के प्रकार के बारे में बात करें तो 8 हो जाएगा। ये सब याद रखिएगा। अगला सवाल कहता है कि उपनिषद में किसकी महिमा का वर्णन किया गया है, तो परमपिता परमात्मा के आत्मा का वर्णन किया गया है। उसके बाद में कि सत्य का मुख किससे ढका हुआ है, तो हिरण्मय पात्र से यानी सोने जैसा आवरण से ढका हुआ है। उसके बाद में कहता है कि सत्य का खजाना कहाँ है दोस्तों, तो ये देवलोक में है। अगला सवाल कहता है उपनिषद के अंतिम भाग में किसका सिद्धांत है, तो ये दर्शन शास्त्र का सिद्धांत है। अगला सवाल है कि ऋषि लोग देवलोक की प्राप्ति के लिए किस मार्ग को अपनाते हैं, तो ये सत्य मार्ग को अपनाते हैं। उसके बाद में कहता है कि प्राणियों की हृदय रूपी गुफा में कौन बंद है, तो ये आत्मा है। अगला सवाल कहता है कि नदियाँ क्या छोड़कर समुद्र में मिल जाती है, तो नाम रूप को छोड़कर, तो नाम और रूप दोनों यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि सत्य धर्म के लिए किसको हटा देना चाहिए, तो हिरण्मय पात्र को हटा देना चाहिए, यानी सोने जैसा आवरण को हटा देना चाहिए। अगला सवाल है साधक किसको पार कर जाते हैं, तो साधक जो लोग होते हैं ये मृत्यु को भी पार कर जाते हैं। अगला सवाल है कि ईश्वर क्या है दोस्तों, ईश्वर एक ऐसा सत्य है, इसके अलावा बाकी सब असत्य है। उसके बाद में कहता है कि सबसे बड़ा खजाना क्या है, तो सबसे बड़ा खजाना विद्या यानी नॉलेज को माना गया है। किसकी महिमा गान होती है, तो याद रखिएगा आत्मा की महानता गाई जाती है। अगला सवाल कहता है यह संसार किसके द्वारा अनुशासित है, तो परमपिता परमात्मा के द्वारा अनुशासित है। अगला सवाल देख लीजिए कि सत्य से किसका मार्ग प्रशस्त होता है दोस्तों, तो ये देवलोक यानी देवताओं का मार्ग प्रशस्त होता है। अगला सवाल है किसे वश में नहीं किया जा सकता है, तो ये आत्मा को वश में नहीं किया जा सकता है। पाटलिपुत्र पटना के नाम से प्र-, कब से प्रसिद्ध हुआ था? आप सभी को बता दें कि मध्यकाल की बात है जब पाटलिग्राम पाटलिपुत्र के नाम से, सॉरी पाटलिपुत्र पटना के नाम से प्रसिद्ध होने लगा। अगला सवाल करता है कि पटना का पुराना नाम क्या है, तो पटना का पुराना नाम आपके पाठ्य पुस्तक में पुष्पपुर और कुसुमपुर देखने को मिलता है। अगला सवाल है कि एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु पुल, लंबा सेतु जो है वो कौन सा है, तो ये गांधी सेतु है। उसके बाद में कहता है कि यूनान का राजदूत कौन था, तो ये मेगास्थनीज था जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। उसके बाद में कहता है पाटलिपुत्र किस राज्य की राजधानी है, आप सभी को बता दें कि पाटलिपुत्र जो है अर्थात पटना बिहार राज्य की राजधानी है। कौमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता था, तो आप सभी को बता दें कौमुदी महोत्सव पाटलिपुत्र में गुप्त वंश के शासनकाल में शरद ऋतु में मनाया जाता था। आज के समय में जिस प्रकार से दुर्गा पूजा बड़े ही धूमधाम से मनाए जाते हैं, ठीक उसी प्रकार से गुप्त वंश के शासनकाल में कौमुदी महोत्सव मनाया जाता था।
अगला यहाँ पे क्वेश्चन आ गया है कि मैथिली कोकिल कवि के नाम से कौन से कवि प्रसिद्ध हैं? तो याद रखिएगा ये विद्यापति हैं। विद्यापति एक ऐसे कवि हैं जो संस्कृत के बहुत ही बड़े कवि तथा मैथिली कवि के नाम से भी जाने जाते हैं। अब आइए अगला सवाल को देख लेते हैं। कहता है कि पुरुष और नारियों के सहयोग से किसकी गाड़ी चलती है? तो आपके पाठ्य पुस्तक में बताया गया है कि पुरुषई नारी नारी भी सच चलती, यानी समाजस्य यानम नारी भी सच चलती, यानी समाज रूपी जो गाड़ी है स्त्री और पुरुषों दोनों के सहयोग से चलाई जाती है। अगला सवाल है पुराण के रचनाकार कौन है? तो महर्षि वेद व्यास जी हैं। अगला सवाल है कि अलस कथा पाठ कहाँ से संकलित है? याद रखिएगा मित्र लाभ नामक खंडात और पुरुष परीक्षा नामक ग्रंथ से अलस कथा संकलित है। इसके लेखक महर्षि विद्यापति जी हैं। उसके बाद में कहता है कि संस्कृत साहित्य लेखिका पाठ में किसके महत्व का वर्णन किया गया है? तो औरतों के यानी स्त्रियों के महत्व का वर्णन किया गया है। उसके बाद में कहता है दोस्तों कि महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए महावीर मंदिर जो है ये पटना अर्थात बिहार की राजधानी पटना में स्थित है। उसके बाद में कहता है कि किसकी महिमा सर्वत्र गाई जाती है? तो यहाँ पे बताया गया है कि भारतस्य महिमा सर्वत्र गीयते, अर्थात भारत की महिमा सभी जगह गाई जाती है। उसके बाद में कि मिथिला का मंत्री कौन था? यदि आप पाठ्य पुस्तक को बढ़िया से अध्ययन किए होंगे तो अलस कथा पाठ में आप पाए होंगे कि मिथिला का मंत्री वीरेश्वर था, जो काफ़ी ही दानशील तथा कारुणिक था। उसके बाद में कहता है कि शंकर चरितम की किसकी रचना है? तो शंकर चरित्र जो है ये पंडिता क्षमा राव की रचना है। अगला सवाल देख लीजिए कि इस देश का गुणगान देवता लोग भी करते हैं। कौन से देश का? तो ये भारत का। बहुत ही कम समय बचा हुआ है, इसलिए मैं इसीलिए हम आप सभी को जल्दीबाजी में जल्दी जल्दी तमाम क्वेश्चनों का सोल्यूशन बता देते हैं ताकि कम समय में आप अच्छे खासे नंबर ला सकें। हम बहुत ही जल्द आप सभी के लिए साइंस और सोशल साइंस का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो लाने वाले हैं, तो उस वीडियो को देखने के लिए एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप सभी से न छूटे। कहता है कि केशांत संस्कार किसके अंतर्गत होता है? तो देखिए जन्म से जो पूर्व होता है संस्कार उसी में होता है केशांत संस्कार। अगला सवाल है कि पटना नगर की पालिका देवी कौन है? तो याद रखिएगा ये पटन देवी है। अगला सवाल में पूछा गया है कि मनुष्य को कौन नष्ट कर देता है? देखिए मनुष्य का जो आलस्य एक ऐसा शत्रु है, अर्थात यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि नीतिकार आलस्य को क्या मानते हैं? तो याद रखिए दोस्तों रिपु मानते हैं। रिपु का मतलब ये दुश्मन ही होता है, शत्रु ही होता है। तो मनुष्य को कौन सा नष्ट करता है? आलस नष्ट करता है। अगला सवाल है कि ऋग्वेद में कितने महिलाओं का वर्णन है? तो ऋग्वेद में चतुर्विंशत अर्थात 24 ऋषिकाओं का वर्णन है। ऋग्वेद के बाद में अर्थवेद में पूछा जाएगा तो 5 हो जाएगा, यथा अमी अपाला उर्वशी वगम अभिरिणी इंद्राणी, तो ये 5 होते हैं ऋग अथर्ववेद में। अब है कि इस देश में देवता लोग बार बार जन्म लेना चाहते हैं, वो देश कौन सा है? तो भारत है। उसके बाद में देख लीजिए कि चूड़ा कर्म संस्कार किसके अंतर्गत आता है? तो ये शैशवा संस्कार में आता है, शैशवावस्था संस्कार में चूड़ा कर्म होता है।
उसके बाद में कहता है कन्यादान किस संस्कार में होता है। देखिए कन्यादान, उसके बाद में सात फेरा यानी सात फेरों की परिक्रमा करना, सिंदूरदान, कन्यादान, ये सब होता है विवाह संस्कार के अंतर्गत। उसके बाद में कहता है कि भीषण भूख लगने पर भी कौन कुछ नहीं कर सकता है, तो वह आलसी व्यक्ति है जो मर जाएगा लेकिन भीषण भूख लगने के बावजूद भी अपने पेट की रक्षा नहीं कर सकता है। अगला सवाल है कि अर्थवेद में कितनी महिलाओं का, अभी भी हम आप सभी को बताए थे कि पांच महिलाओं का उल्लेख है अर्थवेद में, वो कौन सा है, तो यथा यमी अपाला उर्वशी वगम अभिणी। उसके बाद में कि कौन गीत गाते हैं दोस्तों, कौन गीत गाते हैं, तो देवता लोग गाते हैं, किसका, तो भारत का। उसमें ना कि देवा गीत कांति, देवा गीत गानी गायंती देवा। मरने के बाद कौन सा संस्कार होता है, तो वो होता है दोस्तों अंत्येष्टि संस्कार, उसी को हम लोग कहते हैं दाह संस्कार। उसके बाद में वीरेश्वर का नाम मंत्री कहाँ का रहता था, वीरेश्वर नाम का जो मंत्री है कहाँ रहता था, तो ये मिथिला में रहता था, इसलिए मिथिला का मंत्री बताया गया वीरेश्वर को। अब है कि अच्युत राय की रानी कौन थी दोस्तों, याद रखिएगा तिरुमलम्बा जो थी ये अच्युत राय की रानी थी। उसके बाद में कहते हैं कि भारत की शोभा कौन प्रशंसा, भारत की शोभा को कौन से प्रशंसा करते हैं, तो ये देवता लोग करते हैं। उसके बाद में याज्ञवल्क्य की पत्नी, याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी को किसका शिक्षा देते थे, तो ये आत्म तत्व का देते थे। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि आत्म तत्व की शिक्षा याज्ञवल्क्य किसको देते थे, तो अपनी पत्नी मैत्रेयी को देते थे। उसके बाद में है आलसियों को कौन अन्न और वस्त्र देते थे, तो ये वीरेश्वर देते थे। उसके बाद में किसके शासनकाल में पाटलिपुत्र की शोभा तथा रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट थी, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में अति उत्कृष्ट थी और अशोक के शासनकाल में वहाँ पे निरंतर असमृद्धि रही। जनक की सभा में शास्त्रार्थ कुशला विदुषी कौन सी रहती थी, तो ये महर्षि गार्गी रहती थी। उसके बाद है कि भारत की महिमा कहाँ गाई जाती है दोस्तों, तो यहाँ पे बताया गया कि भारतस्य महिमा सर्वत्र गीयते, अर्थात भारत की महिमा सभी जगह गाई जाती है। आलसी पुरुष कितने थे, तो आप सभी के पाठ्य पुस्तक में बताया गया है चत्वारह आलसी, यानी जो आलसियों की संख्या बताई गई है पाठ्य पुस्तक के अनुसार वो चार बतलाई गई है। उसके बाद में भारत भूमि किससे सेवित है, तो आप सभी के पाठ्य पुस्तक में है कि इयम भारत भूमि निर्मला वत्सला मातृभूमि सागरई पर्वतई निर्झरई रम्य रूपा, अर्थात ये पर्वत सागर निर्झर सभी से सेवित है। उसके बाद में आइए अगला सवाल को देखते हैं। कहता है कि कुटनिम तीम काव्य के रचनाकार कौन है, तो ये दामोदर गुप्त जी हैं। उसके बाद में अगला सवाल क्या करता है कि अलस कथा पाठ में किसके दोष का वर्णन किया गया है, तो आलस के दोष का वर्णन किया गया है, अर्थात मनुष्य के दोषों का वर्णन किया गया है अलस कथा पाठ में। वर्तमान काल में संस्कृत लेखिका कौन है, तो ये मिथिलेश कुमारी मिश्र है। उसके बाद में कहता है कि अलसशाला में आग लगने पर अलसशाला में आग क्यों लगाई गई थी, तो आलसियों की पहचान करने के लिए, आलसियों की परीक्षा करने के लिए ही अलसशाला में आग लगा दी गई थी। जगत का गौरव कौन है, तो आपके पाठ्य पुस्तक में बताए गए हैं कि जगतम गौरवम भारतम शोभनीयम, यानी पूरे दुनिया का जगत का जो गौरव है वो भारत है, जो अत्यंत शोभनीय है। अब है कि चंद्रगुप्त मौर्य किस वंश का संस्थापक था दोस्तों, तो ये मौर्य वंश का संस्थापक था। अगर मुगल वंश पूछा जाता तो आपका यहाँ पे बाबर हो जाता। उसके बाद में है कि जन्म पूर्व संस्कार कितने होते हैं, तत्राय मतलब तीन होते हैं, ये भी याद रखिएगा।
उसके बाद में अलस कथा पाठ में किस महत्व का वर्णन किया गया है? तो मानव के गुण और अवगुण का वर्णन किया गया है। पंडित क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता किसके द्वारा, किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है? तो महात्मा गांधी के द्वारा प्रभावित है। भारत महिमा पाठ का प्रथम पद या श्लोक कहाँ से लिया गया है? तो विष्णु पुराण से लिया गया है और बाद वाला लिया गया है भागवत पुराण से, ये भी याद रखिएगा। सिख के दसवें गुरु कौन थे? तो दोस्तों याद रखिएगा कि सिख संप्रदाय के दसवें गुरु जिनका नाम है गुरु गोविंद सिंह, उन्हीं के नाम पे पाटलिपुत्र अर्थात पटना में उनका गुरुद्वारा नाम से एक बहुत ही बड़े मंदिर प्रसिद्ध है। अगला सवाल है, कारुणिक के बिना किसकी गति नहीं होती? तो आपके पाठ्य पुस्तक में बताए गए हैं कि कारुणिक गति बिना मतलब आलसियों का गति कारुणिक लोग व्यक्ति ही हो सकते हैं। उसके बाद में पंडिता क्षमा राव के पिता कौन थे? तो पंडित पांडुरंग थे। आलस्यशाला में लगी आग को देखकर कौन लोग भाग गए? तो धूर्त लोग भाग गए थे और चार आलसी बच गए थे। पटना किस दिशा में गंगा नदी प्रवहती है? तो याद रखिएगा पटना के उत्तर दिशा में गंगा नदी बहती है। अब अगला सवाल है कि जाति धर्म के भेद युक्त लोग भारत में क्या वहन करके रहते हैं? तो एकता बनाकर रखते हैं। उसके बाद में आइए अगला सवाल को देख लेते हैं। यहाँ पे अब हम लोग देखने जा रहे हैं पटना से एक और क्वेश्चन आया है कि गोलघर कहाँ स्थित है? तो पटना में है, है ना जी। उसके बाद में ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है कि पाटलिपुत्र का इतिहास कितना वर्ष पुराना है? तो 2500 वर्ष पुराना है, लेकिन यहाँ पे 2000 वर्ष दिया गया है तो ये गलती हो जाएगा, है ना जी, 2500 वर्ष हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि पाटलिपुत्र में बार बार कौन आए थे? तो ये भगवान महात्मा बुद्ध आए थे और आकर वो क्या कहे थे कि यह नगर आगे चलकर तो महानगर होगा, किंतु आग लगी, बाढ़ और युद्ध की स्थिति से हमेशा भयभीत रहेगा। यह कथन किसका था दोस्तों? तो ये था आपका महात्मा बुद्ध का। उसके बाद में कि भगवान कहाँ जन्म लेना चाहते हैं? तो भारत में लेना चाहते हैं। अगला सवाल देख लीजिए कि गर्भधारण किस संस्कार में होता है? तो जन्म से पूर्व के संस्कार में होता है। मोक्ष प्रदान करने वाली भूमि कौन है? तो भारत है। उसके बाद में कहता है कि पति किसका रक्षक होता है दोस्तों? तो स्त्रियों का होता है। बालकों का रक्षक कौन होता है? तो जननी अर्थात माता होता है, ये भी याद रखिएगा। बच्चों का रक्षक कौन है? तो माता, यहाँ पे क्वेश्चन आइए गया है। व्याकरण के रचनाकार कौन है? तो ये पाणिनि हो जाएगा। हम सबों का कर्तव्य क्या होता है? देशभक्ति करना। अगला सवाल देख लीजिए कि शिक्षा नियमों का पालन कौन करते हैं? तो शिष्य करते हैं। और शिष्य को क्या कहा जाता था? ब्रह्मचारी कहा जाता था, है ना जी। उसके बाद में कि राजशेखर की रचना कौन सी है? तो राजशेखर की रचना आपके पाठ्य पुस्तक में काव्य मीमांसा बताया गया है, ये भी याद रखिएगा। अगला सवाल है, भूखा रहना कौन पसंद करता है? तो आलसी करता है। प्रश्न उत्तर रूप में कौन सा ग्रंथ है? यानी एक आदमी प्रश्न करता है, दूसरा आदमी आंसर देता है, ये कौन सा है? तो विदुर नीति है। इसी विदुर नीति को हम लोग नीति श्लोका भी कहते हैं। इंद्रलोक किस नगर को कहा जाता है? तो इंद्रलोक पाटलिपुत्र नगर को कहा गया है राजशेखर के द्वारा। उसके बाद में कि स्वर्ग से भी सुंदर कौन सा स्थान है? तो ये पाटलिपुत्र है।
घर में आग लगने पर कौन नहीं भागा? तो आलसी लोग नहीं भागे थे। किसके प्रश्न का उत्तर देते हैं विदुर देते हैं? तो उसमें क्या है कि प्रश्न उत्तरम विदुरो ददाती, यानी विदुर के विदुर प्रश्न देते हैं, प्रश्न का उत्तर देते हैं धृतराष्ट्र का। भगवान बुद्ध भविष्य में किस नगर को महानगर बनने को कहा है? तो पाटलिपुत्र अर्थात पटना को कहा है। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हम लोगों ने देखा 10वीं कक्षा के संस्कृत का ऐसा इंपॉर्टेंट vvi objective question जो कि आपके 17 फरवरी 2024 से होने वाले संस्कृत के एग्जाम पेपर के लिए काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। आशा करते हैं कि आज के वीडियो आप सभी को पसंद आया हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो हमारे इस YouTube channel math and magic tips को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए vvi question के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।